हेलो फ्रेंट्स, एलेक्टिकल बिश्ट में फिर्ट साब का स्वागत है दोस्तों, आज मैं बताऊँगा कि किसी भी वाल फैन, या टेवल फैन, या या स्टेंड फैन, जो भी हो उसका बूस और साब कैसे चेंज करते हैं यह जो मेरे सामने फैन दीख रहा है, यह एक वाल फैन है, जो एसकी सी कमपनी का है बूस और साब उसी पोजिशन में चेंज किया जाता है, जिस पोजिशन में पंके में साउंड आयाता है या फिर पंका में सप्लाई देने पर गूं की अवाज करता है, और ऐसे हां से घूमा देने पर घूमने लगता है सबसे पहले मैं सप्लाई देकर चेक करता हूँ तो देखिए दोस्तों आप देख सकते हैं, इसमें साउंड आ रहा है करते हैं कि यह बंद हो जाता है और इसको हां से घूमाने पर ही घूमता है आए इसको चेक करते हैं कि इस फैन का बूस कटा है या साफ्ट कटा है या बूस और साफ्ट दोनों कट गए हैं इसके लिए फेन को open करना पड़ेगा, बहुं? यह फटड, अफट इसको open करते हैं तो, दोस्तों, इसमें 4 escrew दिये गए हैं बैक सैड में यहाँ पे, 4 escrew खोलकर हम सबसे पहले रोटर को निकालेंगे बाहर और हाँ दोस्तों मोटर को कभी भी open करने से पहले एक mark लगा लेना चाहिए जो कि मैं हर एक वीडियो में बताता हूँ मोटर हो या पंका हो जैसे कि मैं पहले से लगा रखा हूँ यहाँ पे mark लगाने से हमें लाव मिलता है कि सेटिंग करने पर कोई प्राब्लम नहीं आती है तो दोस्तों इस फैन का रोटर यह है यह साफ्ट है और यह रोटर है दोस्तों देखिए यहां पे साफ्ट कटा हुआ नजर आ रहा है यहां पे आप देख सकते हैं यहां पे साफ्ट में कुछ गड़ा टाइब का हुआ है और इसी को थोड़ा सा इस साइड कर दिया जाए मतलब पलट दिया जाए थोड़ा सा यहां पे गड़ा नहीं है यानि यह साफ्ट एक तरफ घिस गया है गड़ा हो गया है और इस साइड यानि बैक साइड भी ऐसा ही क कटा हुआ है यहां पे अब आये दोस्तों इसका बूस देखते हैं कि बूस की क्या पोजिशन है तो यह बूस है जो दिख रहा आपको यह पीला कलर का पीतल टाइप का यही बूस होता है तो इसको खोलने के लिए दो इसकुरू दिये रहते हैं किस-किसी में रिपीट का भी पर यह किया रहता है किस-किस में तीन इसकुरू दिये रहते हैं कि दोस्तों यह इसका बूस रहा और इसमें दो बूस होते हैं इसको भी खोल लेते हैं कि दोस्तों यह रहा इसका दोनों बूस और यह रहा इसका साफ्ट किसी भी वाल फैन टेबल फैन या एस्टेंड फैन यहां पे कुछ इसमें से साउंड आ रहा है ऐसे करने पर लेकिन यहां पे बिलकुल ठीक है यहां पे साउंड बिलकुल नहीं आ रहा है तो आइए सबसे पहले इस साफ्ट को निकाल कर चेंज करते हैं तो दोस्तों यहां पे साफ्ट निकालने से पहले कुछ साउधानिया है जैसा कि मैं आपको बता रहा हूँ, यह साफ्ट के अगली भाग है, जहाँ पे फैन का ब्लेड टाइट किया आता है, जहाँ पे और यह बैक साइड है, जहाँ पे गेर बॉक्स रहता है, तो दोस्तों, बैक साइड में हमारा कितना साफ्ट आउट है, हम इसको सबसब पहले न दालते समय ही पट्षपने में बाहर निकालना चाहिए, और एक बात और ध्यान देना है, कि हमारा यह रोटर है, तो रोटर की साइज यह है, जहाँ पे जो रिपीट लगा हुआ है, जो इस साइड रिपीट नहीं दिखाई दे रहा है, आप देख सकते हैं, और इस साइड रिपीट दिखाई दे रहा है, यही बैक साइड का पोर्षन है, तो यहाँ पे भी हम एक मार्क लगाना चाहिए, कुछ भी मार्क अब लगा सकते हैं, मैं पलस का मार्क लगा दे रहा हूँ, यही दो चीज हमें ध्यान देना है, इस साइड को निकालने से पहले, तो आए इ इस साइड में एलमूनियम का राउंड करके वासर बना दिया गया है, हो सकता है, इसके पहले कही रिपेयर हो, तो वहाँ पे वासर नहों हो, तो उसके जगह पे एलमूनियम का वायर को लपेट कर वासर बना दिया गया है, इसे कोई फरक नहीं पड़ता है, तो आए दोस्त तो इस साफ्ट को निकालते हैं, साफ्ट निकालने के लिए हमें एक लकड़ी का गुड़का ऐसा लेना है, और कुछ इस फरकार से एक पाइप लेना है दोस्तों, इतना लंबा पाइप, रोटर को नीचे के तरफ हीट करके निकाला जाए, हो सकता है, आपको रोटर निकालने में थ्वड़ा सा दिकत का सामना करना पड़े, कोई-कोई साफ्ट बिल्कुल रोटर के साथ जाम होता है, तो इसके लिए हमबर से कई बार मारना पड़े, लेकिन ये थ्वड़ा कम जाम था, तो इसलिए जल्दी निकल गया, तो दोस्तों यह हमारे पास सेम इसी मॉडल का साफ्ट है, जैसा कि आप देख सकते हैं, यह पुराना वाला साफ्ट है और यह नय वाला साफ्ट है, इसकी साइज सेम है, देख सकते हैं आप, इस साफ्ट में भी होल है, इस साफ्ट में भी होल है, और इस साफ्ट के दोनों तरफ चूड़ी सेम साइज है दोनों सट का सबसे पहले आइए इस साफ्ट में अपना ये पुराना बॉस्ट लगा कर चेक कर लिया जा कि ये बुस्ट इस सइ все already तो दोस्तों यह नए वाले साफ्ट में बूस्ट बिल्कुल सही फिट हो रहा है इसका मतलब हुआ कि हमारा बूस्ट बिल्कुल ठीक है यह देख सकते हैं यह बूस्ट की जगा यही है बिल्कुल आवाज नहीं आ रहा है इसमें से यह बिल्कुल ठीक है प्राबलम यही था कि ये साफ्ट ही केवल कटा हुआ था बूस्ट सही है तो दोस्तों आप चाहें तो दोनों बूस्ट को भी चेंज कर सकते हैं अधिकांस पोजिशन में साफ्ट के साथ साथ दोनों बूस्ट को भी चेंज किया जाता है फिर से रोटर के साथ इस नए वाले साफ्ट को उसी परकरि नीचे के तरफ जाए दोस्तों यह साफ्ट बिल्कुल अच्छी जगह पे फिट हो चुगा है यह देखिए यह इसकी दूरी जो पच्पन एम्म था सेम पच्पन एम्म है वोडिक असाथ फिट करने से पहले दोस्तों हम जो वासवर जहां से निकाले थे उसी जगह पे फिट क कर लेते हैं बूस्त लगाने से पहले हमें थोड़ा सा आयल की जरूत पड़ेगा इसमें क्योंकि इसे आयलिंग करना है कि दोनों बूस्त अपने जगह पे बिल्कुल फिट हो चुके हैं और यह साप्ट भी अपने जगह पे बिल्कुल फिट हो चुका है अब आये इसे तो यहां पे हमें हमारा रोटर थोड़ा सा ऊपर के तरफ दीख रहा है एस्टेटर के साइज से तो इसके लिए हमें रोटर को निकालना है और एक वासर यहां से कम कर देना है एक वासर जब हम यहां से कम करेंगे तो हमारा जो एस्टेटर है रोटर है नीचे के तरफ यहां पर भी थोड़ा सा आयल डाल देना चाहिए यह देखिए बिल्कुली फीट पोजिशन में हो गया है अब इस कवर को भी उपर हम लगाई लेते हैं आ अरगाओ अरो कफ़ें और दोस्तों हमें इस चारू बोल्ट को बहुत अच्छी तरह से टाइट करना यह बोल्ट भी टाइट हो जाए और हमारा डाणा लिट अवह रही रहे जोत हजिए अभी हमारा रोट रिशी नहीं घूम रहे है तो कहीं कई हमारे फिटिंग में अभी कमी है इसलिए फिरी नहीं घूम रहा है तो बिल्कुल फिरी घूमता है अच्छी तरह से फिट करने के लिए दोस्तों हमें यह बैक वाली जो गेर बॉक्स है इसको खोलना पड़ेगा इसको एक बार खोल लेते हैं फिर अच्छी से फिट करके फिर बाद में इसको लगा लेंगे क्योंकि यह गेर बॉक्स भी तूट चुका है फोड़ सकता है इसी गेर बॉक्स के वाद से फिटिंग होने में दिक्कत हो रहा हूँ देखिए अब थोड़ा बहुत घूमने लगा यह तो दोस्तों यह मोटर बिल्कुल फिरी हो चुका है जैसा कि आप देख सकते हैं यह रोटर बिल्कुल अराम से घूम रहा है अब यह इससे सप्लाइज देकर चेक करते हैं कि इसका साउंड काम हुआ कि नहीं ह्या चुआ है तो देखिए दोस्तों यह चल रहा है इसमें सब बहुत काम सांट आ रहा है जैसा कि आना चाहिए है अब आईए सको बatu के साहत्भा फूल ब grasp द्रगए अन्हें पंखडी के साथ पीड़ करके देखते हैं तो इसके फैन और जाली को भी मैं फीट कर दिया हूँ आप देख सकते हैं अब मैं इसमें सप्लाइज दे रहा हूँ तो देखिए दोस्तों कितना अच्छी तरह से घूम रहा है बिल्कुल साउंड नहीं है इसमें पहले कड़के आवाज करता था लेकिन अब बिल्कुल साउंड नहीं है तो दोस्तों इस तरीके से आप किसी भी स्टेंड फैन या टेवल फैन में बूस और साट को चेंज कर सकत हैं जब यह प्राबलम आये आवाज और साउंड वाला तो दोस्तों मुझे उमीद है कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो इसे लाइक कीजिए अपने दोस्तों में भी सेर कीजिए और मेरे चैनल में अगर नहीं हो तो इसे सब्सक्राइब करक